Hello friends, welcome to my YouTube channel pregnancy tips India, your ultimate friend during pregnancy. Pregnancy के दौरान आपके सोने और आपके लेटने के तरीके का असर सीधा सीधा आपके बच्चे पर पड़ता है। इससे बच्चे की ग्रोथ पर तो असर पड़ता ही है, साथ ही साथ आपको भी तकलीफें कम और ज्यादा भी हो सकती हैं। तो ऐसे में आपको ये सवाल जरूर आएगा कि आपको कितना सोना चाहिए, कैसे सोना चाहिए, ताकि आपको भी तकलीफ ना हो और बच्चे की ग्रोथ भी बिल्कुल सही होती रहे। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि आपको कितना सोना चाहिए। तो आपको रात में कम से कम 10 घंटे सोना चाहिए और अगर हो सके तो आपको दिन में भी 1 या 2 घंटे की नींद जरूर लेनी चाहिए। और अगर आपको इससे भी ज्यादा नींद आती है तो भी आप सो सकती हैं। एक तो जब तक आप सो रही हैं आपको उल्टी आना और थकावट जैसे pregnancy के लक्षणों से आराम मिलेगा, और दूसरा सोते वक्त आपके शरीर में ऑक्सीजन का प्रवाह बच्चे को सबसे अच्छा स्रोत होता है, जिससे उसकी ग्रोथ में काफी मदद मिलती है। चलिए अब समझते हैं कि आपको कैसे सोना चाहिए। सबसे पहली बात तो यह है कि आपको pregnancy के दौरान किसी भी हालत में उल्टे नहीं लेटना है, और यही राय आपके डॉक्टर ने भी आपको दी होगी, क्योंकि उल्टे लेटने से आपके बच्चे को खून के प्रवाह और ऑक्सीजन में कमी आती है, जिससे बच्चे को बहुत तकलीफ होती है, जिसका शारीरिक और मानसिक प्रभाव भी बच्चे पर पड़ता है। तो ऐसे में ये बात तो आपको खास ध्यान रखनी ही है कि आपको उल्टे किसी भी हालत में नहीं लेटना है। दूसरा, जितना हो सके उतना कम से कम सीधा लेटें, क्योंकि सीधा लेटने से आपको सीने में जलन, बैक में दर्द और घबराहट जैसी परेशानियां होती हैं। तो ऐसे में यदि आप ज्यादा देर तक सीधा लेटेंगी तो ये परेशानियां बढ़ती चली जाएंगी। और pregnancy के दौरान तो वैसे ही कमर में दर्द होना एक आम बात होती है। उसका कारण क्या होता है? आपका बढ़ता हुआ वजन। तो ऐसे में आप जितना कम सीधा लेटेंगी उतना ही आपको आराम मिलेगा। तीसरा, आपको हमेशा अपने लेफ्ट हैंड यानी बाईं तरफ करवट करके लेटना है। इससे आपको सांस लेने में जो तकलीफ होती है वो नहीं होगी। साथ ही साथ आपको सीने की जलन में भी बहुत आराम मिलेगा। और जब भी आप लेफ्ट हैंड की तरफ करवट करके लेटें उस वक्त पैरों के बीच में तकिया जरूर रख लें, ताकि आपके ऊपर वाले पैर का असर आपके गर्भाशय पर ना पड़े, क्योंकि इस समय आपका यूरिनरी ब्लैडर वैसे ही सिकुड़ जाता है। ऐसे में गर्भ में प्रेशर पड़ने से आपको बार-बार टॉयलेट की परेशानी भी कम होगी। और कभी भी अपने पैरों को हवा में ना टांग कर रखें, क्योंकि इससे पैरों में सूजन आ सकती है। तो अपने पैरों के बीच में तकिया रखना ना भूलें, क्योंकि इस पोजीशन में ऑक्सीजन का प्रवाह गर्भाशय में सबसे अच्छा होता है, जिससे कि आपके बच्चे को भरपूर मात्रा में ऑक्सीजन मिलता है। और रक्त का प्रवाह भी काफी अच्छा होता है, जिससे बच्चे की ग्रोथ काफी अच्छी होती है।
उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी, तो इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट बात, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आपके पास कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, हम आपके सभी सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। अब मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और स्वस्थ रहिए।